हेलो मेरे प्यारे व्यूअर्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए aloo bhujia की recipe लाई हूँ, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उसके लिए यहाँ मैंने तीन मध्यम आकार का उबला हुआ आलू, सबसे पहले हम क्या करेंगे, उबले हुए आलू को सावधानी पर रखकर हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। तो आपको ये जो मोटे होल वाले ग्रेटर है इससे हमें कद्दूकस करना होगा, बिल्कुल ऐसे। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ आधा कप जितना चावल का आटा, डेढ़ कप जितना Besan यानी कि gram flour, एक चौथाई छोटी चम्मच जितना Hing यानी कि Asafoetida, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच Garam Masala पाउडर, दो छोटी चम्मच जितना Chaat Masala पाउडर डाल देंगे, बिल्कुल ऐसे डाल दिया। साथ ही हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, तो बस मैं एक छोटी चम्मच जितना ही डाल रही हूँ, दो बड़ा चम्मच जितना तेल। अब आपको एकदम अच्छे से इसे गूंथना होगा, वो भी बिना पानी मिलाए। और ये जो आटा है ये एकदम चिपचिपा सा आटा में तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए बिल्कुल ऐसे, तो एकदम चिपचिपा आटा में तैयार हो गया, इसमें बिल्कुल पानी मैंने डाला नहीं है। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच जितना तेल। अब हम इसे हल्के हाथों से ऐसे वापस गूंथ लेंगे और हमारा जो aloo bhujia का जो आटा है ये लग चुका है। तो बिल्कुल ऐसे आपको इसे हल्के हाथों से गूंदना होगा। अब मैं क्या करूँगी, इसे समान भागों में ऐसे हिस्से बना दूँगी, बिल्कुल ऐसे, और इसे इस प्लेट में रखते जाऊँगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा होगा, तो ऐसे कर कर आप समान भागों में इसे हिस्से कर कर ऐसे रखते जाना, बिल्कुल ऐसे रख दिया। अब यहाँ मैंने दोस्तों चकली मेकर लिया है, ये आपको कोई भी दुकानों में या फिर ऑनलाइन मिल जाता है। और ये सबसे छोटा होल वाला सांचा का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसे मैं इसमें के अंदर ऐसे डाल दूँगी। इस चकली मेकर को बंद कर कर हम थोड़ा सा तेल ऐसे अंदर से लगा देंगे। और फिर अब हम क्या करेंगे, एक हिस्सा ये आटे का इसके अंदर ऐसे हाथों में थोड़ा सा पतला कर कर बिल्कुल ऐसे चकली मेकर के अंदर डाल देंगे। अब इसमें भी हम थोड़ा सा तेल ऐसे ऊपर से लगा लेंगे और इसे एकदम अच्छे से चकली मेकर को बंद कर लेंगे। अब चलिए हम aloo bhujia बनाना शुरू कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ मैंने एक बर्तन में तेल डाला है। इस तेल को हम मध्यम आंच में गर्म होने देंगे। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाता है, हम सावधानी परख कर इस चकली मेकर से इस आटे को ऐसे छोड़ देंगे, बिल्कुल ऐसे। तो एक ही बारी में आपको पूरा आटा डालना नहीं है, बस थोड़ा-थोड़ा कर कर आपको ऐसे डालना है।
बस इतना ही। अब हम इसे मध्यम आंच में एक से दो मिनट के लिए तलेंगे। इसे ज़्यादा भी नहीं तलने की ज़रूरत है। अब हम सावधानी से फोक की सहायता से पलट लेंगे और दूसरे तरफ भी एक से दो मिनट के लिए मध्यम आंच में तलेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा aloo bhujia बनकर तैयार है। अब मैं सावधानी से इसे निकाल लूँगी, तेल पूरी तरह से जाने दूँगी और इसे पेपर टॉवल में रख दूँगी। और ऐसे ही हम सारे aloo bhujia तल लेंगे और इसे एक के ऊपर एक तलने के बाद रखते जाएंगे। तो बिल्कुल ऐसे। और ये देखिए हमारा aloo bhujia तैयार है। मैंने ऐसे बर्तन लिया है, इसमें मैं ये aloo bhujia स्टोर करूँगी। अब सावधानी से मैं ये aloo bhujia को लेकर इसके अंदर ऐसे डालते जाऊँगी। डाल दिया। अब हम इसे हाथों से, हल्के हाथों से ऐसे तोड़ देंगे थोड़ा सा, ताकि इसमें थोड़ा सा जगह हो जाए। तो दोस्तों आप क्या कर सकते हो, अगर ये ठंडा होने के बाद आपको और चटपटा चाहिए तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा और Chaat Masala या फिर आमचूर पाउडर और थोड़ा सा पुदीने का पाउडर भी छिड़क सकते हैं। तो ऐसे ही हम बाकी के भी aloo bhujia को ऐसे तोड़ देंगे, बिल्कुल ऐसे। इसे आप चाय के टाइम में या कभी भी आप इसे परोस सकते हैं, बहुत बढ़िया लगता है। और ये देखिए हमारा aloo bhujia तैयार है। तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और आपके अनुभव मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर सपोर्ट कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद।